मैं समझती हूं कि शादी एक ऐसा रिष्टा है जहां पर आप सोच समझ कर अपने पार्टनर को खुद पसंद कर सकते हैं और अगनी और भगवान को साक्षी मान कर जिंदगी निभाने का वादा कर सकते हैं इस बंदन को मजबूत बनाये रखने के लिए ये ज़रूरी है कि इसमें एहम सबकोच या शक की कोई भी गुंजाईश नहों तभी ये रिष्टा एक खुबसूरत रिष्टा बन सकता है इसमें जरूरी है कि विश्वास, सेंशक्ती, प्यार और बलिदान हो लेकिन ये एक तरफा नहीं हो सकता दोनों पती और पतनी की तरफ से बराबर बराबर होना चाहिए जिन लोगों की हाल ही में शादी हुई है या होने जारी है उन्हें मेरी तरफ से बहुत बहुत बदाई